नमस्कार छात्रों, कैसे हो? दो दिन से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था क्योंकि मैं किसी इमरजेंसी में व्यस्त था, लेकिन अब आपके लिए मैं वीडियो लाऊंगा और आपको डेली वीडियोस मिलेंगी, जैसा आप चाहते हैं वैसी वीडियोस मिलेंगी। तो चलिए आज का जो सवाल है, इस सवाल को समझने की कोशिश करते हैं। एक बात है, ये सवाल अपने आप में बहुत ज़्यादा यूनिक है। यूनिक इसलिए है क्योंकि इसके जैसा दूसरा कोई सवाल अगर आप सॉल्व करोगे तो वो अलग तरीके से होगा, वो अलग तरीके से होगा। लेकिन ये जो है ना, ये सबसे ज़्यादा अलग होगा। मतलब ऐसे समझो, अगर दस क्वेश्चन आपने लिया ना तो दस में से नौ एक जैसे रहेंगे, लेकिन अकेला एक क्वेश्चन जो सबसे अलग होगा वही क्वेश्चन है ये। ठीक है, तो शुरू किया जाए, ज़्यादा बातचीत नहीं, डायरेक्ट सवाल पे आते हैं। बट उससे पहले मैं फ़ोन नंबर देना चाहूँगा अपना कि भाई देखो, अगर लगता है कि मेरे से पढ़ के आपका कल्याण हो सकता है, आप गणित में बेहतर नंबर ला सकते हो, फेल होने वाले हो तो पास हो सकते हो, पास होने वाले हो तो बहुत अच्छे नंबर ला सकते हो, ऐसा अगर महसूस होगा तो फ़ोन कर लीजिएगा, कोर्स हमारा ले लीजिएगा। ठीक है, ये हमारा फ़ोन नंबर है, चाहे जब फ़ोन करिए, व्हाट्सअप करिए, हमेशा रिस्पांस मिल ही जाएगा। और सवाल क्या है, अब उस पर आते हैं। सवाल है y बराबर थ्री ई की power two x plus two e की पावर थ्री एक्स, क्या बात है। ध्यान से देखिए, सवाल है y बराबर थ्री ई की power two x plus two e की पावर थ्री एक्स, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना कि d two y upon d x square. ध्यान से देखो बेटा, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, ठीक है, माइनस पाँच d y by d x plus छः वाई बराबर जीरो। अब ध्यान से समझना आपको कि इतना बराबर जीरो सिद्ध करके लाना है और इधर दिया हुआ है, मतलब आपको समझिए बहुत लकी आप हैं कि अगर पेपर में आपके ऐसा सवाल आ जाए। हाँ, पेपर की बात अगर मैंने बोला तो पेपर में तीन बार आया है, ये दो हज़ार उन्नीस में, बीस में और तेईस में आया है। दो हज़ार उन्नीस में, बीस में, तेईस में तीन बार ये क्वेश्चन आया है। भगवान से मैं कहूँगा कि इस बार भी आ जाओ क्योंकि बहुत इजी है ये। ठीक है, देखिए मैं बताता हूँ, इसे देखकर पता चल रहा है कि इस सवाल का दो बार अवकलन करना है। कितनी बार? दो बार। जैसे ना किसी डॉक्टर के पास जाओगे तो आपको देखेगा, लक्षण देखेगा, चेहरा देख के, जीभ देख के, आंख देख के पता चल जाता है कि इनको शुगर है कि खून की कमी है कि पीलिया है। तमाम तरीके का वो एनालिसिस करने के बाद एक सही निष्कर्ष पे आके वो दवा करते हैं। तो वैसे मुझे ये जब दिख गया कि यहाँ दो घात लगा, इसका मतलब इसका दो बार अवकलन करना ही करना है। तो दो बार चलिए इसका अवकलन करते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या आता है। पहली बार जब अवकलन करेंगे तो लिखेंगे d y by d x बराबर दो तिया छः एक्स पे घाते, देखिए ध्यान से देखिए, तीन ऐसे ही रहेगा, ई की पावर टू एक्स का अवकलन क्या होगा, ई की पावर टू एक्स ही होगा। टू एक्स का दोबारा करेंगे तो सिर्फ टू आएगा, तो टू का गुणा थ्री में होगा तो छः हो जाएगा, छः की पावर दो एक्स। ऐसे दो रहेगा, ई की पावर तीन एक्स का यही अवकलन होगा, लेकिन तीन एक्स का दोबारा करेंगे तो तीन आएगा, तीन दूना छः है, ई की पावर तीन एक्स। ठीक है, अब एक काम करते हैं, एक बार और अवकलन करते हैं, तो इसको लिखेंगे d two y upon d x square. जब दोबारा अवकलन करते हैं तो यहाँ डी पर दो घात और एक्स पे दो घात लिखते हैं, वाई और इस वाले डी पे दो दो घात नहीं लिखेंगे, नहीं तो गलती हो जाएगा, गलत मैसेज जाएगा। तो गलत मैसेज नहीं भेजना है, सही वाला मैसेज भेजना है ना। तो देखिए ध्यान से मैं बता रहा हूँ, दो छक बारह हो जाएगा, ई की पावर टू एक्स, तीन छक अट्ठारह हो जाएगा, ठीक है, ई की पावर तीन एक्स। अब ये आपका समीकरण नंबर एक बन गया, ये आपका समीकरण नंबर दो बन गया। अभी तक कोई भी मुश्किल काम मैंने नहीं किया, सारे काम मैंने एकदम से आसान आसान किए हैं। अगर आपको नहीं समझ में आता तो एक बार दोबारा समझा रहा हूँ, समझ में आ जाएगा। देखिए ध्यान से, क्या पहली बार अवकलन करेंगे, दो का तीन में सीधे गुणा कर देंगे, दो तिया छः, बाकी इसी को यहाँ देख के लिख दो। फिर तीन का दो में गुणा कर दो, यहाँ देखो छः हो गया, फिर इसी को पूरा यहाँ देख के लिख दो। फिर वही काम जब दोबारा अवकलन करेंगे इसी तरीके से दो का छः में गुणा दो छक बारह, ये वाली चीज़ नीचे लिख दो देख करके, तीन छक अट्ठारह, फिर ये वाली चीज़ नीचे देख के लिख दो। एकदम सिंपल, क्लास टू का बच्चा भी समझेगा, यकीन मानिए सही बात है। आइए आगे अब अब देखिए हमने दो बार अवकलन तो कर दिया, लेकिन मुझे ये चाहिए था तो ये मिला नहीं, तो अब क्या होगा, अब जरा पीछे वापस जाएं, क्लास एलेवेंथ में, क्लास टेंथ में, सेवन में, एट में, नाइन में, टेन में बायां पक्ष लेके चलते थे, तब दायां पक्ष लाते थे सिद्ध करने का ये भी एक तरीका होता था कि बायां पक्ष लेके चलो और दायां पक्ष ला दो, सही बात है ना। तो हम इस बार इसका लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं, ऐसे लेफ्ट हैंड साइड यहाँ से लेकर यहाँ तक देख के लिखना है। आप लोग भी समझना कि गुरुजी बताते हैं देख के लिखना। <coughs> देखो मैंने देख के लिखा, मैंने कोई नया काम नहीं किया, मैंने वहाँ से देखा और यहाँ लिखा, कोई ज़्यादा टैलेंटेड काम नहीं है ये, ठीक है। अब क्या करेंगे, जहाँ पर ये है ना, यहाँ पर इसके सामने वाली लाइन पूरा पूरा देख के यहाँ लिखना है। D two y upon d x square, इसका वैल्यू ये है, तो वैल्यू को ही वैल्यू को ही लाएंगे, यहाँ पर लिखेंगे और यहाँ से देखेंगे और यहाँ लिखेंगे, समझे ना, देख के लिखने वाला मेथड है। तो बारह प्लस अट्ठारह, ठीक है, माइनस पाँच लिखिए, इसके बाद माइनस पाँच, कोष्टक में d y by d x का मान है, यहाँ से देख करके यहाँ लिख दीजिए। आप कितने लकी हैं कि आपको देख देख के लिखने वाला सवाल मिल जाता है। <clears throat> प्लस छः, वाई की जगह पर वाई का मान यहाँ से देखिए और यहाँ लिखिए, थ्री की power two x plus two e की पावर थ्री एक्स। अब देखिए मैं बताता हूँ, इसकी जगह पर इसे मैंने लिखा है, यहाँ से देख कर यहाँ लिख दिया, माइनस पाँच यहाँ से देखा यहाँ लिख दिया। अब ब्रैकेट के अंदर d y by d x का मान यहाँ से देखा हूँ यहाँ लिखा हूँ, एकदम स्पष्ट। प्लस छः मैंने यहाँ से देख के यहाँ लिखा, और ये कहाँ से आया, वाई का मान पहली लाइन से देखा और यहाँ पे लिखा। स्पष्ट है बाबू, एकदम स्पष्ट होगा। आइए देखिए आगे, ये जैसे लिखा है वैसे रहने दीजिए, कुछ मत करिए। पाँच छः तीस ई की पावर टू एक्स, पाँच के पहाड़ा छः बार पढ़ना और क्या, क्लास दो के बच्चों का काम है। फिर पाँच छः तीस ई की पावर तीन एक्स, छः का तीन बार पहाड़ा पढ़िए, अट्ठारह ई की पावर टू एक्स, प्लस छः दूना बारह ई की पावर तीन एक्स। ठीक है, एकदम क्लास टू में हम लोग चले गए हिंदी मीडियम में। अब क्या होगा, अब देखिए जोड़ने और घटाने का काम है। फिर हमसे क्लास वन और टू की बात करेंगे हम, क्योंकि जोड़ने घटाने का काम वहीं से शुरू होता है। ठीक है, देखिए ई की पावर दो एक्स जहाँ जहाँ है हर जगह चलिए। ई की पावर टू एक्स यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे तीन जगह है, तो ये अट्ठारह है और ये बारह है, तो अट्ठारह बारह कितना होता है, तीस होता है। और तीस में से ये वाला तीस घट जाएगा तो पूरा पूरा ख़त्म। अब पावर थ्री एक्स वाला ढूंढिए, अट्ठारह ई की पावर थ्री एक्स यहाँ है, यहाँ है, यहाँ देखिए बारह ई की पावर तीन एक्स, बारह यहाँ है, अट्ठारह यहाँ, बारह अठारह तीस हुआ और तीस में से तीस फिर घट गया। अब तो ये भी सब कुछ जीरो आ गया भाई। तो ये हुआ आपका राइट हैंड साइड, और यही इस सवाल का सबसे ज़्यादा सटीक सलूशन है। और बोर्ड परीक्षा में जिन बच्चों ने ऐसे किया होगा उनको पूरा का पूरा चार छः नंबर मिला होगा, क्योंकि ये सवाल चार नंबर से कम में पूछा जाएगा नहीं और छः नंबर तक मैक्सिमम जाएगा। पाँच का भी आ सकता है, चार का भी आ सकता है, छः का भी आ सकता है। तो बच्चा कौन कौन बच्चा ये सवाल मेरे से बढ़िया से समझ गया, जरा एक बार कमेंट करना। और इस वीडियो से सिर्फ पहली लाइन देखकर तुम अपनी कॉपी में लिख लो और अब खुद से सॉल्व करो। खुद से सॉल्व करने के बाद देखो तुम्हारा आंसर आ रहा कि नहीं आ रहा है। अगर आंसर आ रहा तो ये मान के चलना कि तुमने मेरी वीडियो से सीखा है। तुम अच्छे भविष्य के लिए और अच्छे एग्जाम में अच्छे नंबर पाने के लिए तैयार हो। और जो लोग ऐसा नहीं करेंगे ना, वे मान के चलें कि वे पछताने वाला काम कर रहे हैं। तो बस ज़्यादा हम बात नहीं करेंगे, जो बातें थी मैंने बता दिया और ये फ़ोन नंबर भी मैं दे दिया हूँ, आपकी मर्जी। बेस्ट से बेस्ट टीचर आप ढूंढिए, पढ़िए, लेकिन पढ़िए ज़रूर, चाहे किसी से पढ़िए, लेकिन पढ़िए ज़रूर। Thank you.